हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा दसवीं गणित के इस वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो में हम अध्याय बारह रचना के अंतर्गत परिवृत्त की रचना से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। देखो यार, पिछला वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ चर्चा किया था कि इस साल वार्षिक प्रश्न पत्र में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, कौन-कौन से पार्ट से कितना कितना नंबर का प्रश्न आएगा। ठीक है, तो देखो अध्याय बारह से एक प्रश्न आएगा, ठीक है, और वो जो है कि पाँच नंबर का प्रश्न रहेगा। एक ही प्रश्न आएगा और वो कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का रहेगा। कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का रहेगा। ठीक, देखो इसमें जो प्रश्न आएगा, ठीक है, एक प्रश्न आएगा, ये तो आपको बता दिया मैं, है ना। तो कौन सा प्रश्न आएगा, देखो यार इसमें आता है परिवृत्त की रचना, किस पर, त्रिभुज पर। ठीक है, परिवृत्त की रचना करना है, किसके ऊपर करना है, त्रिभुज के ऊपर करना है। किस पर, त्रिभुज पर। ओके, समझ आ गया। और इसी के ऑप्शन में अथवा करके दिया रहता है अंतःवृत्त। क्या दिया रहेगा, अंतःवृत्त। देखो पिछले साल तक यहाँ पर अंतःवृत्त की जगह कुछ और चीज दिया जाता था। ठीक है, समझ आ रहा है। परिवृत्त के ऑप्शन में अंतःवृत्त नहीं देता था पहले दो हज़ार बाईस वगैरह में कोई दूसरा चीज़ देते थे, लेकिन इस साल जो चीज़ दे रहा था उसको कोर्स से हटा दिया गया है। ठीक है, इस कारण से परिवृत्त के ऑप्शन में अंतःवृत्त रचना दिया रहेगा। ठीक है, और ये त्रिभुज के ऊपर ही करना रहता है। त्रिभुज के चारों ओर आप वृत्त की रचना करते हो उसको परिवृत्त कहते हैं, और त्रिभुज के अंदर में जब वृत्त की रचना करते हैं तो उसको अंतःवृत्त कहते हैं। तो ये दो आपको प्रश्न रहेंगे, एक प्रश्न के अंदर में ये दो प्रश्न रहेंगे, दोनों में से एक आपको बनाना है। ठीक है, अब ध्यान देना कि परिवृत्त की रचना करने के लिए या फिर अंतर्वृत्त की रचना करने के लिए आपको त्रिभुज की रचना करना पड़ेगा। ठीक है, और त्रिभुज की रचना, त्रिभुज की जब हम रचना करते हैं तो यहाँ पर तीन कंडीशन होते हैं। कितने कंडीशन होते हैं, तीन कंडीशन होते हैं। आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। ठीक है, जैसे मेरा एक त्रिभुज है ए बी सी, यहाँ पर तीन भुजाएं हैं, ए बी, बी सी और ए सी, ये तीन भुजा है। ठीक है, और यहाँ पर तीन कोण है, कोण ए, कोण बी और कोण सी। तो देखो यार, एक त्रिभुज की रचना करने के लिए आपको कम से कम तीन जानकारी होना आवश्यक है। ठीक है, तो पहला जो कंडीशन है, पहला जो कंडीशन है उसमें क्या होता है, आपको तीनों भुजाओं का मान दिया रहेगा, तीनों भुजाओं का मान, ठीक है, तीनों भुजाओं का मान दिया रहेगा उस समय आप त्रिभुज की रचना कर सकते हो। ठीक है, मतलब कि इसमें आपको ए बी का मान भी दिया रहेगा, बी सी का भी दिया रहेगा, ए सी का भी दिया रहेगा। दूसरा कंडीशन क्या है कि आपको दो भुजा, दो भुजा एवं मध्य का कोण, मध्य का कोण, ठीक है, यहाँ पर आपको दो भुजा का मान दिया रहेगा और उसके बीच में जो कोण है वो आपको दिया रहेगा। जैसे कि यहाँ पर मान लो ए बी भुजा और बी सी भुजा का मान दिया है, ए बी और बी सी का मान दिया है, तो इसके बीच में कौन सा कोण बन रहा है, कोण बी बन रहा है, तो आपको कोण बी का मान भी दिया हुआ होना चाहिए। यदि यहाँ पर बी सी भुजा दिया है और ए सी दिया है, तो इसके बीच में ए सी और बी सी के बीच में कौन सा कोण बन रहा है, कोण सी, तो कोण सी का मान दिया हुआ होना चाहिए, तब जो है कि आप त्रिभुज की रचना कर पाओगे। ये आपका दो कंडीशन हो गया। तीसरा कंडीशन है वो क्या है, दो कोण, दो कोण एवं मध्य की एक भुजा, मध्य की एक भुजा। तो ये तीसरा कंडीशन है भैया, है ना, दो कोण एवं मध्य की एक भुजा आपको दिया हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो, यदि अपन को कोण ए का मान दिया है और कोण बी का मान दिया है, तो इसके बीच में कौन सा भुजा बनेगा, ध्यान दो, यहाँ पर कोण ए और कोण बी, तो इसके बीच में ए बी बन रहा है, तो अपन को ए बी का मान दिया हुआ होना चाहिए। यदि अपन को कोण बी एवं कोण सी दिया है तो इसके बीच में कौन सा भुजा बनेगा, बी सी बनेगा। ठीक है, तो इस बी सी का मान दिया हुआ होना चाहिए, तभी जो है कि आप त्रिभुज की रचना कर पाओगे। ओके, तो तीन कंडीशन होते हैं जिसमें हमें त्रिभुज की रचना करना होता है। कभी-कभी क्या होता है, अपन को समबाहु त्रिभुज बनाओ ऐसा बोल के दे दिया रहता है, समबाहु त्रिभुज। अब समबाहु त्रिभुज में क्या होता है भाई, तीनों कोणों का मान बराबर होता है, मतलब कि तीनों कोण, कोण ए, कोण बी, कोण सी कितना रहता है भाई, 60 अंश का रहता है। यहाँ पर भुजाओं का मान नहीं दिया है, तो ऐसे में हम अपने मन से माप ले लेते हैं। ठीक है, जैसे 3 सेंटीमीटर ले लिया सभी भुजाओं को, या 4 सेंटीमीटर ले लिया और त्रिभुज की रचना कर दी, ऐसे टाइप से। ठीक है, तो ऐसे टाइप का क्वेश्चन भी है, है ना। लेकिन मैंने यहाँ पर जो क्वेश्चन लिया है वो आपका प्रादर्श प्रश्न पत्र से लिया गया है। ठीक है, इस साल जो मॉडल प्रश्न पत्र दिया है सरकार, उसमें से ये जो क्वेश्चन है वो मैंने लिया है। और साथ ही कुछ संभावित प्रश्न पत्र हैं जो जनरली आप पढ़ोगे इस साल। ये जो आपका प्रबोध है, प्रबोध परीक्षा बोध है ना, 2022 का नया वाला गाइड है। ठीक है, इसमें जो संभावित प्रश्न पत्र है उसमें से मैंने प्रश्न लिया है। ठीक है, साथ ही 2020 का क्वेश्चन भी दिया है जिसमें आपको परिगत वृत्त दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर टोटल मैंने चार प्रश्न लिखे हैं जिसको मैं बनाने वाला हूँ, और इन चार प्रश्न में ये जो मैंने त्रिभुज की रचना तीन कंडीशन बताया है, ठीक है, ये तीनों कंडीशन वाले प्रश्न आ जाएंगे। तो यदि आप इतना को देखते हो तो परिगत वृत्त से संबंधित जितने भी प्रश्न रहेंगे वो आप अपने से बना लोगे। देखो यार, यदि आप 16 क्वेश्चन कर रहे हो और आप उसी कॉन्सेप्ट को समझ रहे हो, और उसके जगह यदि आप तीन क्वेश्चन कर रहे हो और कॉन्सेप्ट को समझ रहे हो तो कौन सा बेहतर है, ठीक है, तीन क्वेश्चन करना ज़्यादा बेहतर है। ओके, तो यहाँ पर हम कम से कम प्रश्न करेंगे जिससे हम चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा सीख सके, ठीक है। पर हम कम से कम प्रश्न करेंगे जिससे कि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और हम पेपर में ऐसे प्रश्नों को बना सकें। तो देखो, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बताया कि अंतःवृत्त भी आता है और परिगत भी आता है और दोनों एक दूसरे के ऑप्शन में आते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ परिवृत्त से संबंधित जो क्वेश्चन है उसको कराने वाला हूँ। यदि आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, ठीक है, तो आप अंतःवृत्त वाले जो प्रश्न हैं उसको छोड़ सकते हैं, सिर्फ परिगत वृत्त की तैयारी कर लो, ये क्वेश्चन आएगा ही और उसके ऑप्शन में अंतःवृत्त आएंगे, ठीक है। लेकिन यदि आपके पास समय है तो इसका नेक्स्ट पार्ट को देखना, नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा वो अंतःवृत्त से संबंधित रहेगा, तो उस वीडियो को भी देखना। फिलहाल इस वीडियो में हम सिर्फ परिवृत्त किस प्रकार से आपको रचना करना है उसको बताने वाला हूँ, उसको देखते हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। चलिए अब हम आते हैं प्रश्नों पर। यहाँ पर जो ये पहला प्रश्न मैं लिया हूँ, ये प्रश्न क्या कहता है, देखिए, त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी के परिवृत्त की रचना कीजिए जिसमें ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए बराबर छः सेंटीमीटर है तथा रचना के पद भी लिखें। ध्यान दीजिए, यहाँ पर तीनों भुजाएं बराबर है। ऐसा किसमें होता है? ऐसा होता है समबाहु त्रिभुज में, ठीक है। देखो, आपको प्रश्न इस तरीके से भी दिया जा सकता है कि एक समबाहु त्रिभुज बनाइए तथा उसमें परिवृत्त की रचना कीजिए। उसमें आपको भुजा की लंबाई नहीं दिया रहेगा, तब आप अपने मन से कोई सा भी लंबाई ले सकते हो। चाहो तो आप छः सेंटीमीटर ही ले लो या फिर चार सेंटीमीटर या पाँच सेंटीमीटर, जो लंबाई लेना है ले सकते हो, ठीक है। लेकिन सभी भुजाएं क्या होनी चाहिए, बराबर होना चाहिए। यहाँ पर अपन को भुजाओं की लंबाई दिया गया है छः सेंटीमीटर, तो छः सेंटीमीटर लेकर एक समबाहु त्रिभुज बनाना है और उसके परितः परिवृत्त की रचना करना है। तो इसको हल कैसे करेंगे, चलिए देखिए। सबसे पहले हम प्रश्न का क्रमांक डालेंगे, फिर उसके बाद हल लिखेंगे, फिर उसके बाद डैश और फिर दिया है।
अल्पविराम लगाना, ओके। फिर लिखना त्रिभुज ए बी सी में जो भी त्रिभुज आपको दिया रहेगा, जैसे यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी बोला है, ठीक है, तो हमने यहाँ पर लिखा है त्रिभुज ए बी सी में। त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए बराबर छः सेंटीमीटर। ओके, ये हो गया। जो भी जानकारी यहाँ पर काम का था उसको हमने यहाँ पर लिख लिया है। इसके बाद क्या करना है, ध्यान से समझिए। देखो यार, अपन को त्रिभुज बनाना है, ठीक है। अब त्रिभुज कैसे दिखेगा इसका एक जर्नल आइडिया लेने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक रफ चित्र बना लेंगे। अब देखो, ये जो आपका रफ चित्र है ये आपको फ्री हैंड से बनाना है और ये आपके उत्तर का हिस्सा नहीं है। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ, ये आपके उत्तर का हिस्सा नहीं है, इसलिए ये जो आप रफ चित्र बनाओगे, ओके, ये जो आप रफ चित्र बनाओगे उसको आपको ऐसे जगह में बनाना है जैसे आप उत्तर पुस्तिका देखोगे तो वहाँ पर रफ कार्य करने के लिए जगह दिया रहता है, ठीक है, तो वहाँ पर रफ चित्र को बना लो। ओके, ये हो गया। अब यहाँ पर देखो आपको तीनों भुजाओं की मान दिया है, तो नीचे में आप कोई सा भी भुजा को ले सकते हो, नहीं तो उस भुजा को लेना जिसका मान आपको दिया रहेगा, ठीक है। यहाँ पर तीनों भुजाओं का मान दिया है, तो मैं क्या करता हूँ, जर्नल जो हम चित्र बनाते हैं ना त्रिभुज ए बी सी, वैसा ही बना दिया, नीचे में बी सी भुजा को ले लिया। ओके, अब यहाँ पर क्या करना, जो लंबाई दिया रहेगा उसको लिख दो। यहाँ पर सभी भुजा छः सेंटीमीटर है तो सभी जगह मैं छः सेंटीमीटर लिख दिया। ओके, ये हो गया। अब क्या करना है, देखिए हमें ये जो त्रिभुज है इसको बनाना है। ओके, स्केल से नाप कर सही सही वाला। तो यहाँ पर क्या करना, ऊपर में और नीचे में पर्याप्त जगह रहे ऐसे जगह में त्रिभुज की रचना करना है। ओके, तो हम क्या करेंगे, स्केल को सीधा रखेंगे। इसके बाद क्या करना, जीरो में ऐसे पॉइंट लगाना, ठीक है, उसके बाद छः में लगाना, ठीक है। देखो यार, पेपर में ना पेन या स्केच पेन अलाउ नहीं रहता है, आपको पेंसिल से ही बनाना है, तो इस बात को ध्यान देना, ठीक है। मैं यहाँ पर पेन से बना दे रहा हूँ ताकि मेरे वीडियो में थोड़ा सा साफ-साफ दिखे, और वैसे भी मेरा प्रैक्टिस है तो सही बनेगा, है ना। तो इस तरीके से अपन इसको बना लेंगे, एकदम परफेक्ट बनाने का कोशिश करना, ठीक है। इसके बाद जब आप इसको हटाओगे, है ना, तो ध्यान से क्या करना, इसका जो किनारे है ना वहाँ पर ऐसे जो आपका पेंसिल का नोक है उसको गड़ा देना, ठीक है।
बी और ये हो गया आपका सी। अब ध्यान दीजिए, आपको बी सी भुजा मिल गया है, ठीक है। अब हमको कौन सा भुजा चाहिए? अपन को बी ए और सी ए ये दो भुजा चाहिए, है ना। या देखा जाए तो हमें बी और सी शीर्ष मिल गया है। अब अपन को ए शीर्ष चाहिए। अब ए शीर्ष आपको कैसे मिलेगा? देखो, बी से ए तक का दूरी है छः सेंटीमीटर, ठीक है, और सी से ए तक का दूरी ये भी छः सेंटीमीटर है। इसी जानकारी से हमको ए मिलेगा। तो इसके लिए क्या करना है इसको समझिए, ठीक है। आपको इसके लिए प्रकार की आवश्यकता होगा। प्रकार में पेंसिल को अच्छे से फिट कर लेना, ठीक है। और देखो भाई, बी से ए तक का दूरी है छः सेंटीमीटर, बी से ए तक का दूरी है छः सेंटीमीटर, तो हमें इस प्रकार को छः सेंटीमीटर फैलाना है, ठीक है। और छः सेंटीमीटर फैलाने के लिए क्या करोगे, इसका जो नोकीला हिस्सा है उसको छः में रखना और जो इसका पेंसिल वाला नोक है उसको जीरो तक फैलाना, तो ये छः सेंटीमीटर फैल जाएगा। ओके, अब देखो मैंने आपको बोला था यहाँ पर क्या कर देना, नोक को गड़ा देना। नोक को गड़ाने से क्या है, नोकीला हिस्सा को आराम से ऐसे रख पाओगे, ठीक है। अब क्या करेंगे भाई, सामने से हम ऐसे चाप काटेंगे। देखो यदि हम छोटा सा ऐसा वक्री लाइन खींचते हैं ना, वो भी डिवाइडर की सहायता से, तो उसको चाप बोला जाता है। ओके, बी से छः सेंटीमीटर का मैंने क्या किया, चाप काटा। किस चीज़ के लिए काटा है, ए को प्राप्त करने के लिए। लेकिन सिर्फ एक चाप खींचने से आपको ए बिंदु प्राप्त नहीं होगा, आपको एक और चाप काटना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरा चाप आपको कहाँ से काटना पड़ेगा, देखो हमको यहाँ से सी से ए तक का दूरी दिया है छः सेंटीमीटर। अब हमें सी में नोक को रखकर चाप काटना है और ये कितना फैलना चाहिए, छः सेंटीमीटर फैलना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसको छः सेंटीमीटर फैला लिया है। यदि आपको डाउट है तो फिर से चेक कर लेना ऐसे, ये छः सेंटीमीटर फैला है कि नहीं। तो छः सेंटीमीटर फैला है तो यहाँ पर सी में रखेंगे और दूसरा चाप काटेंगे। ओके, ठीक है। फिर अपन को यहाँ पर एक कटान बिंदु मिलेगा। उस कटान बिंदु को एकदम ध्यान से देखकर जो आपका पेंसिल है उसका नोक को ऐसे यहाँ पर गड़ा देना, ठीक है। फिर इसके बाद क्या करना है, स्केल को रखिए और इसको मिलाइए। ओके, ये हो गया।
देखो ये वाला बिंदु कौन सा बिंदु है, ए वाला है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए। तो इस तरीके से हमारा जो त्रिभुज ए बी सी है ये बन गया। अब अपन को यहाँ पर परिवृत्त की रचना करना है। परिवृत्त की रचना करने के लिए क्या करना होगा, ध्यान से समझना। यहाँ पर आपके पास तीन भुजाएं हैं, ए बी, बी सी और ए सी। आपको कोई सा भी दो भुजा का समद्विभाजन करना है, ठीक है। आपको कोई सा भी दो भुजा का समद्विभाजन करना है और समद्विभाजक रेखा प्राप्त करना है, ठीक है। चलो देखो और फिर समझो। मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, ए बी भुजा और ए सी भुजा का समद्विभाजन कर रहा हूँ, ठीक है। आप चाहो तो बी सी और ए बी का भी कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर अपन को त्रिभुज तो प्राप्त हो गया, ठीक है। अब त्रिभुज के परितः हमें परिवृत्त की रचना करना है और उसके लिए करना ये होगा कि यहाँ पर आपके पास तीन क्या है, तीन भुजाएं हैं, ठीक है। इनमें से कोई सा भी दो भुजा का समद्विभाजक रेखा प्राप्त करना है, ठीक है। तो चलो देखो फिर आपको समझ आएगा कैसे करना है। तो मैं यहाँ पर पहला भुजा बी सी ले रहा हूँ और दूसरा भुजा मैं ए बी लूँगा, ठीक है। कैसे करना है चलिए देखिए। सबसे पहले मैं बी सी भुजा का समद्विभाजक रेखा प्राप्त करूंगा और उसके लिए क्या करना है, ये जो आपका डिवाइडर का नोक है उसको एक सिरा में रखेंगे और इसको इस भुजा के आधा से अधिक फैलाना है, ठीक है। आधा से अधिक फैला हुआ है, ओके। अब क्या करना, ऊपर की ओर आपको चाप काटना है और सेम दूरी लेते हुए नीचे की ओर भी ऐसे चाप काटना है। अब जो दूरी ले लिए हो वही दूरी रखना है और दूसरे शीर्ष में इसके नोक को रखकर चाप को काटना है, ओके। इस तरीके से काट लेंगे। इससे अपन को ये कटान बिंदु प्राप्त होगा दोनों साइड में, ठीक है। एक और दो, इस तरीके से नाम दे देंगे। देखो यार, दो बिंदुओं से जाती हुई जो रेखा होती है वो सीधी रेखा होती है, याद रखना। इस कारण से यहाँ पर दो बिंदु प्राप्त करना जरूरी है। एक ही साइड में काट लिए दूसरे साइड में नहीं काटोगे तो जो लाइन खींचोगे है ना वो सीधा नहीं रहेगा, ठीक है। इस कारण से ऐसा करना पड़ता है। अब क्या करेंगे हम, एक और दो को मिलाते हुए एक सरल रेखा खींचेंगे। एक और दो को मिलाते हुए एक सरल रेखा खींचेंगे। तो इसके लिए क्या करना, जो आपका पेंसिल है उसको ऐसे दो में रख लेना, ठीक है, और एक में रख लेना और चेक कर लेना कि यार आपका जो पेंसिल का नोक है वो सही से रखा रहा है कि नहीं रखा रहा है, ठीक है। कई लोग क्या करते हैं, इसी में रख देते हैं ऐसे। अब यदि पेंसिल को रखोगे तो क्या होगा यार, जो आपका मेन पॉइंट है वहाँ पर नहीं रहेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देना।
देखो मैं कैसे करता हूँ, ठीक है, ऐसे रखूँगा, यहाँ पर चेक कर लिया मेरा जो पेन है उसका नोक आ रहा है कि नहीं, आपको पेंसिल को चेक करना है, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पर ये जो पॉइंट आपको प्राप्त होगा ये जो है कि बीसी का मध्य बिंदु है, ठीक है, ये क्या है आपका बीसी का मध्य बिंदु है। इसको आप चाहो तो नामकरण कर सकते हो, नहीं करना है तो मत करो क्योंकि उसकी आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अपन नामकरण नहीं करते हैं, रहने देते हैं, ओके। अब हम ये जो आपका ए बी भुजा है, ठीक है, इसका समद्विभाजन करते हैं, ठीक। तो उसके लिए भी वही करना है, डिवाइडर को एक सिरा में इस तरीके से रखना, थोड़ा सा गड़ा देना, नहीं तो जगह इधर उधर होते रहता है, ठीक है। और आधा से अधिक फैला लेना है, ओके। और आमने सामने में, मतलब कि इस भुजा के आमने सामने में चाप काटना है, तो इधर मैं चाप काट देता हूँ और सामने की ओर चाप काट देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। फिर उसके बाद ए में रखता हूँ इसको और फिर चाप काट देते हैं ऐसे। दोनों डायरेक्शन में आपको कटान बिंदु प्राप्त होंगे। देखो इन कटान बिंदु का नाम आप जो है कि यहाँ पर मैं क्या रखा हूँ, एक और दो रख दिया हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं रखूँगा तीन चार। आप चाहो तो इसको पी क्यू आर एस ऐसा भी रख सकते हो, ठीक है, नाम ही तो रखना है, है ना। अब क्या करेंगे, इनको मिलाते हुए लाइन खींचेंगे। देखो यार एक ही बार में नहीं बनेगा, ठीक है, कम से कम दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे तब जाके एकदम परफेक्ट आपसे बन पाएगा, ओके। ये हो गया। अब देखो ये वाला क्या है आपका, एक समद्विभाजक रेखा है, ये वाला भी क्या है, एक समद्विभाजक रेखा है। ये दोनों समद्विभाजक रेखा जिस पॉइंट पर क्रॉस कर रही है, काट रही है, ठीक है, इसको हम केंद्र बोलेंगे। क्या बोलेंगे, केंद्र बोलेंगे, और इसको हम ओ से दर्शाएंगे। अब आपको क्या करना है ध्यान से समझिए। हमने ये वाला भुजा का समद्विभाजक ये वाला खींचा, ये वाला भुजा का समद्विभाजक ये वाला खींचा, ठीक है। इस वाले भुजा का समद्विभाजक नहीं खींचा है, इस वाले भुजा के सामने वाला शीर्ष कौन सा है, बी है। तो अब क्या करना है, ये जो आपका ओ है इसको बी से मिला देना है, ठीक है। अब मिलाओगे कैसे, यहाँ पर आप चाहो तो जैसा हमारा किताब में दिया है ना गाइड वाइड में, उस तरीके से बता रहा हूँ। तो यहाँ पर डॉटेड लाइन का उपयोग किया है, ठीक है। तो डॉटेड लाइन उपयोग करना चाहो तो मिला भी सकते हो, ठीक है। इस तरीके से हो गया। अब हमें क्या करना है, ध्यान से समझना। नोक को यहाँ रखना और आपको इसको बी तक फैलाना है, ऐसे, ठीक, बी तक फैल गया। फिर उसके बाद उठा के देखो यहाँ पर ए में जो आपका पेंसिल का नोक है वो ए को टच कर रहा है, ठीक है। फिर दूसरे डायरेक्शन में देखो ये सी को टच कर रहा है, मतलब कि तीनों शीर्ष को टच कर रहा है, ठीक है। ऐसे चेक कर लेना कि ये तीनों शीर्ष को टच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस तरीके से, ओके। इसके बाद जब आपको एकदम कंफर्म हो जाए कि यार हाँ टच कर रहा है, तो इसको फिर गोल से घुमा दो और वृत्त को बना दो। देखो यार, अब ये सब रचना तो हो गया है ना। यहाँ पर जो जानकारी आपको दिया है जैसे A B B C C A, उसको भी यहाँ पर दर्शाना पड़ेगा, ओके। तो यहाँ पर अपन को बी सी छः सेंटीमीटर, ए बी छः सेंटीमीटर और ए सी या सी ए बोलो वो भी छः सेंटीमीटर है, तो इस तरीके से उसको दर्शा देना है, ठीक है। इसके बाद हम रचना के पद को लिखेंगे, तो कैसे लिखोगे चलिए समझिए। रचना के पद, ठीक है। तो त्रिभुज ए बी सी का रचना किया, रचना किया, ठीक है। अब जो ये त्रिभुज ए बी सी की खासियत है उसको आप चाहो तो यहाँ पर बता सकते हो, नहीं तो यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। क्या लिख सकते हैं भाई, जहाँ ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए बराबर छः सेंटीमीटर है, ओके। इस तरीके से सबसे पहला स्टेप आप क्या लिखोगे, त्रिभुज ए बी सी की रचना किया। उसके बाद जिन दो भुजाओं का आपने समद्विभाजन करके समद्विभाजक रेखा प्राप्त किया उन भुजाओं को लिखना है, ठीक है। तो हमने कौन-कौन से भुजा का किया है, ए बी भुजा और बी सी भुजा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे ए बी व बी सी भुजा का समद्विभाजक, क्या बोलते हैं उसको, समद्विभाजक रेखा खींचा, क्या लिखेंगे, खींचा, जो ओ पर कटती है, तीसरा स्टेप, ओ को हमने किससे मिलाया? बी से मिलाया। ओ को हमने किससे मिलाया? बी से मिलाया। तो उसको लिखेंगे, ओ को बी से मिलाया तथा ओ बी त्रिज्या लेकर तथा ओ को केंद्र मानकर केंद्र मानकर मानकर वृत्त की रचना की, वृत्त की रचना की। प्राप्त वृत्त ही अभीष्ट परिवृत्त है, परिवृत्त है। तो इस तरीके से आपको रचना के पद को लिखना है, ठीक है। अब हम दूसरा नंबर का प्रश्न देखते हैं। दूसरा नंबर का प्रश्न क्या बोलता है? त्रिभुज के परिवृत्त की रचना कीजिए, जबकि त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर चार सेंटीमीटर एवं कोण बी बराबर नब्बे अंश है। देखो यहाँ पर हमें दो भुजाओं का मान दिया है, ठीक है, और उनके बीच में जो कोण बनेगा उस कोण का मान दिया है। यहाँ पर रचना कैसे करेंगे चलिए देखिए। सबसे पहले हम प्रश्न का क्रमांक लिखेंगे, फिर उसके बाद हल लिखेंगे, फिर उसके बाद डैश, फिर उसके बाद क्या करोगे, दिया है। त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर चार सेंटीमीटर, कोण बी बराबर नब्बे अंश। ये हो गया। जो भी यहाँ पर आवश्यक जानकारी था उसको हमने लिख लिया। इसके बाद क्या करना है, बगल में एक रफ चित्र बनाना है, ठीक है। मैंने ये बोला था कि जिस भुजा का मान आपको दिया रहेगा उस भुजा को आपको नीचे में लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आपको ए बी भुजा का मान दिया है और बी सी भुजा का भी मान दिया है, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी भी एक भुजा को ले सकते हो। ओके, हम यहाँ पर बी सी भुजा को ही नीचे में ले लेते हैं, ठीक है। इसको हम यहाँ पर लेंगे तो ऊपर में क्या आ जाएगा, ए आएगा। तो बी सी का मान कितना दिया है भाई, चार सेंटीमीटर। ए बी का मान कितना दिया है, तीन सेंटीमीटर, और कोण बी का मान कितना है, नब्बे अंश। हो गया। ये सब जो भी जानकारी यहाँ पर दिया था उसको हमने रफ चित्र में बना लिया है। अब हमको क्या करना है, स्केल की सहायता से जो आपका क्षैतिज भुजा है, जो आपका क्षैतिज भुजा है उसको पहले बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर स्केल को ऐसा रख लेते हैं, ऊपर नीचे में जगह रखना, ठीक है। और कितना सेंटीमीटर लेना है भाई, चार सेंटीमीटर लेना है। तो सबसे पहले जीरो में हम ऐसे निशान बना लेंगे और चार में भी निशान बना लेंगे ऐसे, ठीक है। और फिर इसको क्या करना, मिला देना इस तरीके से। ये हो गया हमारा बी, ये हो गया सी। और फिर आपका जो डिवाइडर का नोक है उससे किनारे को ऐसे गड़ा देना। ओके, हो गया। अब अब देखो, जब आपको कोण का मान दिया रहेगा, है ना, तो आपको चांदा की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। चांदा का जो ये जीरो पॉइंट है, ये जो जीरो पॉइंट है, यहाँ पर हल्का सा लाइन रहता है, ठीक है, उसको कहाँ पर रखोगे, ये किनारे में रखोगे। चूंकि अपन को कोण बी का मान दिया है इसलिए यहाँ पर इसको हम बी में रख रहे हैं। यदि सी का मान दिया रहता तो सी में रखते, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से दिया है, तो अपन क्या किए हैं, ध्यान से समझिए। जो जीरो पॉइंट है उसको बी जो पॉइंट है उसमें रखा हूँ, ठीक है। और ये वाला जो लाइन है उसको बी सी वाला जो लाइन है उसमें रखेंगे, ठीक है। देखो कई बार होता क्या है, यदि मैं बी बोल रहा हूँ तो कई लोग सोचते हैं ये वाला बी है बोल के। अरे भाई हम इसकी बात नहीं कर रहे, हम ये जो लास्ट किनारा है उसकी बात कर रहे हैं, उसी का नाम हमने रखा है बी, ठीक है। तो सोच समझ के, ओके यार, ये ये रख लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर अपन को नब्बे अंश चाहिए, तो नब्बे अंश किधर से नापोगे, देखो नब्बे अंश यहाँ पर इस डायरेक्शन से बना है तो इस डायरेक्शन से नब्बे नापोगे, ठीक है। ये आपका जीरो, फिर उसके बाद दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, तो ये पॉइंट है भाई नब्बे का। ओके, इसको हटाएंगे, स्केल को रखेंगे और बी और उस पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन खींचोगे जो एक डायरेक्शन में अनंत दूरी तक जा सकता है। यदि एक ही डायरेक्शन में अनंत दूरी तक जा सकता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, किरण, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक्स, ठीक है, बी एक्स एक किरण है। ओके, यहाँ पर कितने अंश का कोण बना है, यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बना है, तो नब्बे अंश लिख सकते हो आप इस तरीके से। यहाँ पर चार सेंटीमीटर है तो चार सेंटीमीटर लिख देते हैं, ठीक है। अब आगे अब आपको आवश्यकता पड़ेगा डिवाइडर का, ठीक है। डिवाइडर में क्या करना है भाई, इधर देखो, बी से ए तक का दूरी अपन को दिया है तीन सेंटीमीटर। कितना दिया है? तीन सेंटीमीटर। तो इस डिवाइडर को अब तीन सेंटीमीटर फैलाना है। क्या करेंगे? तीन सेंटीमीटर तक फैलाएंगे, ठीक है। ऐसे ये तीन सेंटीमीटर फैल गया। नोक को क्या करना, तीन में रखना और पेंसिल वाला भाग को जीरो में ले जाना, तो इस तरीके से ज़्यादा इजी पड़ता है। फिर उसके बाद इसको हम बी में रखेंगे और ए के लिए ऐसे चाप काटेंगे। तो यहाँ पर एक कटान बिंदु प्राप्त होगा। इस बिंदु का नाम है ए। इस बिंदु का क्या नाम है? ए नाम है, ठीक है। अब क्या करोगे, ए को सी से मिला देना है। ओके, तो यहाँ पर हमारा त्रिभुज बन गया है। देखो इस भुजा का मान दिया है तो हम यहाँ पर इस भुजा का मान को लिख देते हैं। देखो यार, जो भी मान आपको दिया रहेगा उसको आप चित्र में दर्शा देना और पेन से मत बनाना, ठीक है, पेंसिल से बनाना, ठीक है ना। हम्म, अब हमको क्या करना है, किन्हीं भी दो भुजाओं का समद्विभाजन करना है, ठीक है। तो यार जनरली आप पहला भुजा जो क्षैतिज रहेगा उसी को ले लेना, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा भुजा दोनों में से किसी भी एक को ले सकते हो, ये आपके ऊपर है। तो सबसे पहले हम बीसी का समद्विभाजन करेंगे, तो यहाँ पर ऐसे रखेंगे और डिवाइडर को क्या करना है, इसके आधा से अधिक। देखो जनरली समझो बीसी है, इसका आधा लगभग यहाँ पर मिलेगा। अपन को क्या करना है, लगभग यहाँ तक फैलाना है। कैसे, ये रख लिए यहाँ पर नोक में और इसको इस तरीके से आधा से अधिक मैंने क्या कर लिया, फैला लिया। अब सामने की ओर हम चाप काट लेते हैं और वही चाप हम पीछे की ओर भी काट लेंगे, वही दूरी लेकर। फिर सेम दूरी लेना है, डिवाइडर को कम या ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। और जो पहले चाप काटे थे उसको अब इस तरीके से काट देंगे। तो अपन को ऊपर और नीचे में ऐसे कटान बिंदु मिलेगा। अब चाहो तो आप इसका नाम को एक और दो रख सकते हो, या आपका मर्जी है तो आप पी क्यू ऐसा नाम भी रख सकते हो, ये आपके ऊपर है, ठीक है। फिर इनको मिलाइए ऐसे दोनों पॉइंट को और एक रेखा खींचना है। देखो जब आप इस तरीके से रेखा खींचोगे तो अपने आँख से भी देख लेना भाई कि यहाँ से यहाँ तक का दूरी और यहाँ से यहाँ तक का दूरी बराबर है कि नहीं है। यदि बराबर नहीं है तो आप गलत बना रहे हो, फिर से बनाओ, है ना। और यदि सब चीज़ सही तरीके से बनाओगे ना तो गलत नहीं बनेगा। ओके, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो ये आपका ए बी भुजा है इसका समद्विभाजन करते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, यहाँ पर बी में रखेंगे, यहाँ आधा से अधिक ऐसे फैला लेते हैं चाहो तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, है ना। तो अपन चलो ज़्यादा ले लेते हैं। ओके, इस डायरेक्शन में यहाँ पर चाप काट दिए, दूसरे डायरेक्शन में फिर यहाँ पर चाप काट दिए, ठीक। आधा से कम नहीं लेना है, आधा से ज़्यादा जितना लेना है ले सकते हो, आधा से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, दूरी। अब यहाँ पर गड़ाया तो ये कम हो गया, तो फिर कैसे चेक करेंगे, यहाँ पर रख लो और ये फैला है उतना तक फिर से फैला लो, फिर आपका सही हो जाएगा। जो पहले से चाप काटे हैं उसको अपन क्या कर देंगे, फिर से ऐसे काट देंगे। तो यहाँ पर अपन को अगेन दो बिंदुएं मिल जाएंगी इस तरीके से। इन बिंदुओं का नाम रख देते हैं, क्या नाम रखना है भाई, आर और एस रख देते हैं, ठीक है, पी क्यू आर एस इस तरीके से। अब इनको मिलाना है अपन को, ये हो गया। फिर इसके बाद मिला दो। अब देखो भाई, यहाँ पर आपके पास दो समद्विभाजक रेखा खींचा गया है और दोनों समद्विभाजक रेखा कहाँ पर कट रहे हैं, यहाँ पर कट रहे हैं। तो ये वाला जो पॉइंट है इसका नाम आपको रखना है ओ। क्या रखोगे, ओ। और फिर ध्यान दीजिए, बीसी का समद्विभाजक खींचे हो, ए बी का समद्विभाजक ये खींचे हो, ठीक है, एसी का समद्विभाजक नहीं खींचे हो। एसी भुजा के सामने वाला शीर्ष क्या है, बी है। तो अपन को ओ को किससे मिलाना है, बी से मिलाना है, ठीक है। तो और इसको कैसे लाइन से मिलाना है, डॉटेड लाइन से। कैसे लाइन से मिलाना है, डॉटेड लाइन से। भाई यहाँ पर हम क्या करते हैं, नोक को ओ में रखेंगे और पेंसिल को बी तक फैलाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद उठाकर सी में रखकर देखो किनारे को टच कर रहा है कि नहीं। फिर उसके बाद ए में रख कर देखो किनारे को टच कर रहा है कि नहीं। अब जब टच कर रहा है ऐसा आपको पता चल ही जाएगा तो क्या करना, ठीक है, वृत्त की रचना कर देना है। देखो क्या है ना यार, चित्र बनाना आसान है लेकिन इसमें दिखाना मुश्किल हो जाता है, हाथ बीच में आ जाते हैं, है ना। कई लोग क्या करते हैं बताता हूँ, ठीक है, तो इसको रखते हैं और उससे वृत्त नहीं बन पाता तो इसको पकड़ के ऐसे गोल गोल घुमा देते हैं, ठीक है, बन गया मेरा वृत्त ऐसा। <laughs> तो इस तरीके से भी आप बना सकते हो। खैर हाथ बीच में आ रहा था इस कारण से ऐसा किया मैं, है ना, नहीं तो ऐसे गोल से घुमाओ और फिर वृत्त की रचना हो जाएगी, ठीक है। तो कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, है ना। इस तरीके से अपन को यहाँ पर रचना को करना है।
फिर इसके बाद आपको रचना के पद लिखना है, बिल्कुल वैसा ही लिखना है जैसा पिछला प्रश्न में अपन लोग किए थे, क्योंकि यार यहाँ पर भी त्रिभुज का नाम ए बी सी ही रखा है। ठीक है, चलो देखते हैं क्या करना है। यहाँ पर देखो रचना के पद को, सबसे पहले हमने क्या किया, त्रिभुज ए बी सी की रचना किया। यदि हम ये वाला पोर्शन को ना लिखें, ठीक है, तो इतना ही लिखना है, त्रिभुज ए बी सी की रचना किया। यहाँ पर डिटेल में आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद क्या किए हो, ए बी और बी सी भुजा का समद्विभाजक रेखा खींचा जो ओ पर करती है, ठीक है। फिर ओ को बी से मिलाया तथा ओ बी त्रिज्या लेकर तथा ओ को केंद्र मानकर वृत्त की रचना की। प्राप्त वृत्त ही अभिष्ट परिवृत्त है। इस तरीके से आपको रचना के पद को लिखना है, है ना। चलिए देखते हैं तीसरा नंबर का प्रश्न। तीसरा नंबर का प्रश्न क्या बोलता है, त्रिभुज एबीसी की परिवृत्त की रचना कीजिए जिसमें BC बराबर 6 सेंटीमीटर, कोण बी बराबर 70 अंश तथा AB बराबर 5 सेंटीमीटर हो। रचना के पद भी लिखे। देखो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने पिछले प्रश्न में हल किया था। ठीक है, देखते हैं कि इसको कैसे हल करेंगे। तो प्रश्न का क्रमांक डालेंगे, फिर उसके बाद हल लिखेंगे, फिर उसके बाद डैश, फिर दिया है लिखना, अल्पविराम, ठीक है। त्रिभुज ए बी सी में बी सी बराबर 6 सेंटीमीटर, कोण बी बराबर 70 अंश, ए बी बराबर 5 सेंटीमीटर। ओके, फिर इसके बाद क्या करेंगे, हम एक रफ चित्र बनाएंगे। देखो आपको पेपर में रफ चित्र को जहाँ पर उत्तर बना रहे हो वहाँ पर नहीं बनाना है, ठीक है। और यदि आपने गलती से बना दिया, पेंसिल में बनाओगे है ना, तो मिटा देना, ठीक है। रफ चित्र नाम रखते हैं ए बी सी। देखो यार यहाँ पर अपन को बी सी भुजा दिया हुआ है, इसलिए मैंने बी सी को आधार लिया है। यदि नहीं दिया रहता तो मैं इसको आधार नहीं लेता। ओके, बी सी का मान दिया है 6 सेंटीमीटर, ए बी दिया है 5 सेंटीमीटर और कोण बी का मान दिया है 70 अंश। हो गया, ये सब जानकारी जो भी यहाँ पर आवश्यक थी उसको हमने क्या किया, लिख लिया। इसके बाद क्या करना है, स्केल की सहायता से सबसे पहले हम बीसी भुजा बनाएंगे। अब बीसी ही भुजा को क्यों बना रहे हो, क्योंकि बीसी क्षैतिज है, इस कारण से हम इसको बना रहे हैं। जो भी क्षैतिज भुजा है ना उसको पहले बनाना है। ओके, तो इस तरीके से रखते हैं, कितना सेंटीमीटर है, छः, तो यहाँ पर जीरो लेते हैं, फिर उसके बाद छः लेते हैं, यहाँ पर ऐसे मार्किंग कर लेना, फिर उसके बाद इसको मिला देना तो परफेक्ट बन जाएगा। ठीक है, ये आपका बी, ये सी। उसके बाद क्या करना, जो डिवाइडर का नोक है उससे यहाँ पर थोड़ा सा गड़ा देना, इससे जगह फिक्स रहेगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर सत्तर अंश का कोण है, है ना, अपन को सत्तर अंश का कोण चाहिए तो चांदा की आवश्यकता पड़ेगा। चांदा को ऐसे रख लो और कोण किधर से नापोगे, इस डायरेक्शन से, मतलब कि इस डायरेक्शन से। ठीक है, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, यहाँ पर हो गया। इसको हटा दो। फिर उसके बाद स्केल को रखना है ऐसे, बी और उस पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन खींचना है इस तरीके से, और यहाँ पर लिख देना है एक्स, क्योंकि ये एक किरण है। ओके, यहाँ पर कोण बनेगा, कितने अंश का कोण बनेगा, सत्तर अंश का कोण बनेगा, तो अपन यहाँ पर लिख देते हैं सत्तर अंश। ठीक है, अब अपन को क्या चाहिए, अब अपन को ए बिंदु चाहिए। ठीक है, और ए बिंदु कैसे प्राप्त होगा, बी से ए तक का दूरी दिया है पाँच सेंटीमीटर, तो उससे प्राप्त होगा। ओके, कई लोग, बच्चे लोग क्या करते हैं ये बताता हूँ, ऐसा स्केल को रखे और पाँच सेंटीमीटर कितना है ऐसा नापेंगे और यहाँ पर ऐसा बिंदु लगा देंगे। ऐसा मत करना, ठीक है, ये नियम नहीं है, नियम के हिसाब से चलना है अपन को। ओके, तो नोक को, डिवाइडर का नोक को पाँच में रखना है अपन को, और पेंसिल को कहाँ तक ले जाना है, जीरो तक ले जाना है, तो ये पाँच सेंटीमीटर फैल गया। ओके, फिर उसके बाद इसको बी में रखेंगे। अब बी कहाँ पर है, ये नहीं है बी, ठीक है, बी कहाँ पर है, ये है बी। ओके, तो बी में रखेंगे, ये पाँच सेंटीमीटर फैला हुआ है, चाहो तो फिर से चेक कर लो। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पर ऐसे चाप काटना है। तो ये जो आपका कटान बिंदु है, है ना, ये है ए। हम क्या करेंगे, ए और सी को मिला देंगे। ठीक है, इस तरीके से रखना और मिला लेना। देखो यार, अब त्रिभुज को सही तरीके से बनाने तो आपको सीखना ही पड़ेगा, यदि नहीं सीखोगे तो फिर परिवृत्त रचना नहीं कर पाओगे। ओके, त्रिभुज बन गया। अब अपन को क्या करना है, परिवृत्त की रचना करना है, और परिवृत्त की रचना करने के लिए कोई सा भी दो भुजा को अपन को समद्विभाजन करना है और समद्विभाजक रेखा खींचना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बीसी भुजा का समद्विभाजक खींचते हैं। तो सी में रखो और आधा से अधिक दूरी तक फैला लो। ओके, ये आधा से अधिक फैल गया। सामने की ओर इस तरीके से चाप काटते हैं, फिर उसके बाद नीचे की ओर भी उसी माप में चाप काट लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको दिखेगा इस तरीके से ऊपर करूँगा तो। फिर उसके बाद नोक को हम दूसरे सिरे में रखेंगे, मतलब कि बी में रखेंगे, और अगेन जो पहले चाप काटे थे उसी को काट लेंगे ऐसे। तो यहाँ पर अपन को दो कटान बिंदु मिलेंगे, इसका नाम हम रख लेते हैं पी और क्यू। ओके, हो गया। फिर उसके बाद स्केल को रखो और दोनों कटान बिंदु को मिलाते हुए एक रेखा खींच लो ऐसे। रेखा है तो इसमें तीर लगाना जरूरी है। ये हो गया, पहला समद्विभाजक रेखा बन गया। अब हम दूसरा भुजा ले लेते हैं ए बी को, चाहे तो ए सी को भी ले सकते हैं, किसी को भी ले सकते हो, ठीक है। जनरली एक ही पैटर्न पर चलना तो रचना के पर लिखने में परेशानी नहीं होगा। तो अब मैं ए बी भुजा का समद्विभाजन कर रहा हूँ, आधा से अधिक इसको फैलाएंगे, ठीक है। चलो अलग नाप ले लेता हूँ और सामने की ओर ऐसे चाप काटेंगे, दूसरे डायरेक्शन में भी ऐसे चाप काटेंगे। फिर उसके बाद ए में रखेंगे और एक मिनट, हाँ, यहाँ पर गड़ाते क्यों है समझ आया? यदि नहीं गड़ाओगे तो ये फिसल जाता है, इस कारण से गड़ाना। फिर उसके बाद ऐसे ये हो गया। दोनों कटान बिंदु को एकदम ध्यान से पहचानना और इसको मिलाते हुए लाइन खींच लेना है। देखो ये जो आपके पॉइंट्स है, इन पॉइंट का भी नाम हम रख देते हैं, चलो आर और एस रख देते हैं। ओके, अब देखो भाई आगे, ये वाला जो समद्विभाजक रेखा है और ये वाला जो समद्विभाजक रेखा है, इस पॉइंट पर एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं। जिस पॉइंट पर एक दूसरे को क्रॉस करेंगे उसी पॉइंट को आपको ओ बोलना है। क्या बोलना है? ओ, मतलब कि जो वृत्त हम बना रहे हैं उस वृत्त का केंद्रक, ठीक है। इसके बाद क्या करना, इसको बी से मिला दो। अब बी से क्यों मिला रहे हैं ध्यान से समझना। ये वाला का समद्विभाजक है ये, इसका समद्विभाजक ये है, एसी का समद्विभाजक आपने नहीं खींचा है, एसी के सामने वाला जो शीर्ष है वो बी, तो केंद्र को बी से मिलाना है, ठीक है। कौन सा लाइन खींचोगे भाई? डॉटेड लाइन। डॉटेड मतलब बिंदु बिंदु वाला, ठीक है।
देखो एक चीज़ ध्यान देना, मैंने यहाँ पर जो ये अंश में मान लिखा हूँ ना, इसको थोड़ा सा ऊपर लिखा था, ठीक है, ताकि जब ये वाला लाइन को खींचें तो ये जो अंश लिखा है वो कटे ना। ओके, अब अपन को क्या करना है, ये जो डिवाइडर है, है ना, इसका नोक को यहाँ पर ओ में रखेंगे और पेंसिल का नोक को बी में रखेंगे, ठीक है। बी तक आपको फैलाना है, है ना। यदि आप ध्यान दो तो यदि हम ए के डायरेक्शन में रखें तो पेंसिल का नोक ए को भी टच करेगा, ए शीर्ष को, और सी शीर्ष को भी टच करेगा। यदि ऐसा है तो आपने मस्त परफेक्ट जगह ये प्राप्त किया है, है ना। और यदि नहीं है तो थोड़ा बहुत ध्यान देकर इसको कम ज़्यादा कर सकते हो यार, ठीक है। जैसे यहाँ पर सी को टच नहीं कर रहा है ना, तो अपन क्या करते हैं, इसको हल्का सा ऐसे बढ़ा देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। प्रैक्टिकली जब बनाओगे ना दोस्त तो थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। और थोड़ा सा डिफरेंस क्यों आता है, क्योंकि हम जो ये समद्विभाजक रेखा खींचते हैं ना, ये गड़बड़ हो जाता है इस कारण से। तो इसको आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब क्या करें, इसको ऐसे, तो जो जो चीज़ें बता रहा हूँ उसको ध्यान देना। यहाँ पर रखे, है ना, यहाँ पर आप जब नोक को रख रहे हो तो इधर उधर हो सकता है, इस कारण से यदि आप यहाँ पर रख रहे हो, हो सकता है इसको टच करे, लेकिन इसको क्या कर दे रहा है, क्रॉस कर रहा है, है ना। तो आप उसको ध्यान से थोड़ा सा फैला दो। अब देखो ये ए को भी टच कर रहा है, बी को भी टच कर रहा है, है ना। ऐसे टाइप का आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये प्रैक्टिकली प्रॉब्लम आता है जब हम रचना को करते हैं। तो ये सब चीज़ हो गया, हमारा जो परिवृत्त है वो रचना हो गया। यहाँ पर आपको बीसी का लंबाई दिया हुआ है तो उसको लिख दो। बीसी का लंबाई कितना दिया, छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद ए बी पाँच सेंटीमीटर है तो यहाँ पर हम पाँच सेंटीमीटर ऐसा इसको भी लिख देते हैं, सत्तर अंश ये भी। तो जो भी जानकारी यहाँ पर अपन को दिया है वो सब चीज़ हम लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो यार, यहाँ पर भी त्रिभुज का नाम ए बी सी है, तो रचना के बाद वैसा ही आएगा जैसे पिछला में था, है ना। क्या करना है आपको, त्रिभुज ए बी सी की रचना किया ऐसा लिखना है। ये एकदम डिटेल में नहीं जाना है, यदि डिटेल आपको लिखना है तो ये सब चीज़ बताना पड़ेगा कि ये लंबाई, ये कोण, ये लंबाई ऐसा है बोल के। तो डिटेल में यदि जाना चाहो तो आप उसको देखकर लिख सकते हो। इसके बाद हमने क्या किया, ए बी और बी सी भुजा का समद्विभाजक रेखा खींचा, सभी में यही करना, ठीक है, यदि त्रिभुज ए बी सी दिया है तो। इसके बाद ओ को बी से मिलाया तथा ओ बी त्रिज्या लेकर तथा ओ को केंद्र मानकर वृत्त की रचना की, प्राप्त वृत्त ही अभिष्ट परिवृत्त है। तो इसी प्रकार का रचना यहाँ पर भी आएगा।
तो चलिए अब हम हल करते हैं चौथा नंबर का प्रश्न। चौथा नंबर का प्रश्न क्या कहता है, त्रिभुज ए बी सी के परिगत वृत्त की रचना कीजिए जिसमें ए बी बराबर छः सेंटीमीटर, कोण ए बराबर 45 अंश, कोण बी बराबर 60 अंश है। रचना के पद भी लिखे। देखो यहाँ पर परिगत शब्द का प्रयोग किया है। मैंने आपको बताया था कि परिवृत्त को परिगत वृत्त भी कहते हैं, तो दोनों में से कोई एक नाम को वो इस्तेमाल कर सकता है। ठीक है, तो अपन को ये पहले से पता होना चाहिए कि दोनों चीज़ें क्या है, सेम चीज़ें हैं। अब यहाँ पर देखो क्या चीज़ है, यहाँ पर आपको सिर्फ एक भुजा का मान दिया है और दो कोण का मान दिया है। ठीक है, यहाँ पर एक भुजा और दो कोण का मान दिया है, जो कि त्रिभुज रचना की तीसरी कंडीशन है। ठीक है, तो चलो भाई यहाँ पर कैसे हल होगा देखिए। सबसे पहले आप प्रश्न का क्रमांक लिखना, फिर उसके बाद हल, फिर डैश, फिर उसके बाद दिया है, फिर उसके बाद अल्पविराम और त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर छः सेंटीमीटर, कोण ए बराबर 45 अंश, कोण बी बराबर 60 अंश। ध्यान देना, आपको जिस भुजा का मान दिया है उसी के अगल-बगल का कोण दिया रहेगा। यदि आपको दूसरा कोण दे दिया तो भी प्रॉब्लम नहीं है, है ना, लेकिन आपको अगल-बगल का कोण दिया रहेगा, ऐसा कंडीशन रहता है। ठीक है, जनरली इसी टाइप का क्वेश्चन आता है। तो चलो भाई, यहाँ पर जो भी जानकारी दिया हुआ था उसको तो हमने लिख लिया है, है ना। फिर इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर एक रफ त्रिभुज का चित्र बनाएंगे। ठीक है, ये जो आपका रफ चित्र होता है ना, ये इसलिए है कि चित्र किस टाइप से दिखेगा आपको एक अंदाज़ा हो जाता है, एक तरह से पता चल जाता है। ठीक है, इस कारण से ये रफ चित्र को बनाना रहता है। अब देखो यहाँ पर ये नीचे में जो आधार भुजा है इसको किसको लेना है। देखो भाई, यहाँ पर आपको एक ही भुजा का मान दिया है। ठीक है, इसी भुजा को अपन को आधार में लेना है इस तरीके से। ओके, ए बी का मान दिया है उसी को अपन ने ले लिया, और जो बच गया वो क्या है, सी, तो सी को ऊपर में ले लेंगे। ओके, अब देखो ए बी का मान यहाँ पर है छः सेंटीमीटर, कोण ए का मान है 45 अंश, कोण बी का मान है 60 अंश।
ठीक है, ये हो गया। यदि सपोज ऐसा रहता, ध्यान से समझना, ठीक है, यदि अपन को ए बी भुजा का मान दिया है, जैसे यहाँ पर दिया है, कोण ए का मान दे दिया है 45 अंश और कोण सी का मान दे दिया है 60 अंश, कोण बी का मान नहीं दिया है, ठीक है, कोण बी का मान अपन को नहीं दिया है। ऐसे स्थिति में क्या हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं? डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको कोण बी का मान को ज्ञात करना पड़ेगा। ओके, ज्ञात करना पड़ेगा, तो इस चीज़ को याद रखना। ओके, आपको जो भुजा दिया है उस भुजा के जो शीर्ष है वहाँ पर जो कोण बनेगा वो आपको पता होना चाहिए। जब वो पता रहेगा तभी जाके आप त्रिभुज की रचना कर पाओगे। यदि दूसरा शीर्ष नहीं दिया है, दूसरा शीर्ष पर जो कोण बनेगा वो नहीं दिया है, तो आपको उसको ज्ञात करना पड़ेगा। कैसे ज्ञात करोगे? देखो यार, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है? 180 अंश होता है। ओके, ये नियम अपन लोग जानते हैं। यहाँ पर आपको दो कोणों का मान दिया है, मान लो इसका और इसका मान दिया है, इसमें रखोगे है ना, तो आपको कोण बी का मान पता चल जाएगा। अब देखो यार, यदि आप लोग 10वीं कक्षा के स्टूडेंट हो तो इतना तो आपको आता ही होगा, है ना, कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश के बराबर होता है। अब उसमें हम दो कोणों का मान रखते हैं और तीसरा कोण का मान को ज्ञात करते हैं। ओके, तो ऐसा चीज़ आपको आता होगा। और सबसे ज़्यादा अच्छा चीज़ ये होगा कि आप जिस भी गाइड से पढ़ रहे हो, चाहे परीक्षा बोध से पढ़ रहे हो या अजय माला से पढ़ रहे हो, जहाँ से भी पढ़ रहे हो, जो क्वेश्चन वहाँ पर दिया है उसको आप लोग देख कर समझिए और रचना को करके सीखिए। ओके, अब हम आते हैं अपने प्रश्न पर, ठीक है। यहाँ पर हमें ए बी भुजा का मान दिया हुआ है, तो हम ए बी भुजा को ही सबसे पहले बनाएंगे, ठीक है। देखो ए बी भुजा का जो मान है वो क्या है, 6 सेंटीमीटर है, तो स्केल को सिंपली ऐसे रख लेना, फिर उसके बाद 0 पर ऐसे पॉइंट कर लेना, ठीक है। ये आपका क्या है, 0 है, तो 0 में पॉइंट कर लो। फिर उसके बाद 6 में आप पॉइंट कर लीजिए इस तरीके से। इसके बाद इसको मिला दो। ओके, ये हो गया, नाम रख देते हैं ए बी। इसके बाद क्या कीजिएगा, जो आपके पास डिवाइडर होगा है ना, उसके नोक को किनारे पर अच्छे से गड़ा देना, हल्का से गड़ाना, एकदम से पन्ना को ही दो फाड़ कर दे रहे हो, चीर फाड़ कर दे रहे हो, ऐसा मत करना। ओके, ये हो गया। अब देखो भाई, अपन को कोणों के मान दिए हैं, किन के मान दिए हैं? कोणों के मान दिए हैं। तो यहाँ पर हमें चांदे की आवश्यकता होगी। चांदा को कैसे रखना है? चांदे का जो जीरो वाला भाग होता है, ठीक है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक लाइन है, करिया करिया लाइन, ठीक है, उसको इस लाइन में रखना है इसमें। और यहाँ पर जो ये सेंटर रहता है ना, उसको कहाँ पर रखना है? यहाँ पर जो ये किनारा है वहाँ। ओके, तो इस तरीके से रखेंगे अपन। ये हो गया। अब ये जो आपका ए है वो अंदर से बने हैं, इस डायरेक्शन से 45 अंश है, तो अपन इस डायरेक्शन से 45 अंश देखेंगे, है ना। ये 10, 20, 30, 40 और ये वाला है आपका 45। ओके, चांदा को हटाना, स्केल को रखना, ठीक है, ऐसे रखेंगे और फिर इसको मिला देंगे। ओके, अब देखो ये यहाँ से ए से निकल रहा है और एक ही दिशा में बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये क्या है? किरण है, है ना। तो किरण का एक बिंदु तो आपका मूल बिंदु हो गया, और दूसरा जो डायरेक्शन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? दिशा बोलते हैं ना। और उसको हम दर्शाते हैं एक्स, वाई, जेड, इन सबसे। ओके, तो यहाँ पर एक्स से दर्शा देंगे। यहाँ पर कितने अंश का कोण बना है? 45 अंश का कोण बना है। इसको आप थोड़ा सा ऊपर ऐसे लिखना। ओके, यहाँ पर हो गया। अब दूसरा जानकारी क्या अपन को पता है? कोण बी का मान 60 अंश है, ये पता है। ओके, तो यहाँ पर बी में 60 अंश बनाएंगे। तो कैसे करोगे देखो, अगेन यहाँ पर जो ये लाइन बना हुआ है उसको इसमें रखोगे, ये जो सेंटर है उसको यहाँ पर रखो। अब ध्यान से समझिए, जो ये 45 अंश का कोण है वो क्या था भाई, इधर से ऐसे गए थे। ओके, इस कारण से जब हम चांदा में देखें तो इस डायरेक्शन से देखें, लेकिन ये जो आपका 60 अंश का कोण है वो कैसा है, इधर से है। ओके, तो अपन यहाँ से ऐसे देखेंगे, ठीक है। तो 10, 20, 30, 40, 50, 60। ओके, ये हो गया हमारा 60 अंश। अब क्या करेंगे, चांदा को हटा देंगे, है ना, और फिर यहाँ पर रखेंगे ऐसे और इसको मिलाते हुए एक किरण निकाल देंगे। क्या है? किरण। तो यहाँ पर अपन को नाम देना पड़ेगा वाई। ये वाला जो कटान बिंदु है ये क्या है भाई? हमारा सी है। क्या है? सी। अब देखो यहाँ पर हमने 45 अंश को दर्शाया है, यहाँ पर भी हम 60 अंश को दर्शाएंगे इस तरीके से। ओके, और ये जो दूरी है ये कितना है? 6 सेंटीमीटर है। अब देखो यहाँ पर कुछ रचना और करना है, है ना, इस कारण से मैं अभी ये जो 6 सेंटीमीटर जो दूरी है उसको यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ, उसको हम बाद में लिखेंगे। नहीं तो यदि आपको अभी लिखना है तो क्या करना, आप किनारे पर लिखना, बीच में मत लिखना। ओके, किनारे पर लिखना ये जो दूरी है उसको। ये हो गया। अब अपन क्या करेंगे, ये जो भुजाएं हैं जैसे ए बी भुजा है, ए सी भुजा है, बी सी भुजा है, इनमें से किसी दो भुजा का हम समद्विभाजन करेंगे और समद्विभाजक रेखा खींचेंगे। ठीक है, जैसे अभी तक के प्रश्नों में करते आए हैं वैसा ही करना है। ठीक, तो मैं यहाँ पर किनारे पर इसको रख देता हूँ। ठीक है, और इसको क्या करना है अपन को, आधा से अधिक फैलाना है। ये आधा से अधिक फैल गया। देखो आप ध्यान से देखो, ये ए बी है, इसका जो मध्य बिंदु है वो कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा, अंदाजन यहाँ पर मिलेगा, है ना। तो अपन को क्या करना है, यदि इधर से नाप रहे हो तो इस पॉइंट से ज़्यादा लेना है। अब कितना ज़्यादा लेना है ये आपके ऊपर है। ठीक है, एक अंदाज़ा से अपन ले लेते हैं भाई, ये हो गया। ओके, अब सामने की ओर ऐसे चाप काट देते हैं, नीचे की ओर भी चाप काट देते हैं। ठीक है, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं तो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। अब ये जो दूरी लिए हैं, ये प्रकार को जितना फैलाए हैं उसको उतना ही रहने देते हैं। और ये जो आपका नोक है, है ना, डिवाइडर का जो नोक है, इसको दूसरे डायरेक्शन में रखेंगे और फिर जो ये आपने चाप काटा है उसको फिर से काट देंगे। तो अपन को ऐसे कटान बिंदु मिलेंगे। हम इन कटान बिंदु का नामकरण कर देंगे। ठीक है, चलो इसका नाम मैं रख देता हूँ P, इसका नाम मैं रख देता हूँ Q, और फिर P और Q को मिलाते हुए एक रेखा खींचेंगे जो क्या होगा, ए बी पर समद्विभाजक रेखा होगा। ए बी पर क्या होगा, वो समद्विभाजक रेखा होगा, इस तरीके से। ओके, हमने क्या किया, अभी ए बी का समद्विभाजन किया है। ठीक है, अब ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा भुजा लेना चाहते हो। दूसरा, आप चाहो तो ए सी भुजा भी ले सकते हो और चाहो तो बी सी भुजा भी ले सकते हो। किसको लेना है, चलो भाई मैं यहाँ पर बी सी भुजा को ही लेता हूँ। जैसे बाकी प्रश्न में हम लोग कर रहे थे ए बी और बी सी को, इस प्रश्न में भी वैसे ही कर रहे हैं ताकि रचना के पद में ज़्यादा चेंजेस लाने की आवश्यकता अपन को ना पड़े। ठीक है, यहाँ पर बी में रखा, अब आधा से अधिक फैलाना है आपको, ठीक है, जितना फैलाना है आपका मर्जी है, आधा से अधिक मैंने ले लिया यहाँ पर। और सामने की ओर ऐसे चाप काटेंगे। ओके, इस डायरेक्शन में भी चाप काट लेते हैं ऐसे। फिर उसके बाद नोक को कहाँ रखेंगे, सी में रखेंगे। और फिर इस तरीके से दूसरे डायरेक्शन में भी इस तरीके से अपन चाप काट लेंगे। तो यहाँ पर अपन को दो कटान बिंदु मिलेंगे, ठीक है। एक कटान बिंदु आपका ये मिल जाएगा, एक कटान बिंदु आपको ये मिल जाएगा, ठीक, ओके। अब हम क्या करेंगे, इसको मिला देंगे इस तरीके से। और देखिए जिस तरीके से हमने यहाँ पर जो बिंदु प्राप्त हुए उनका नामकरण किए, उसी तरीके से यहाँ पर जो बिंदु प्राप्त हुए उनका भी नाम रख देते हैं। इसका नाम आर रख देते हैं और इसका नाम हम एस रख देते हैं। ओके, और दोनों समद्विभाजक रेखा किस पॉइंट पर क्रॉस कर रहे हैं, इस पॉइंट पर क्रॉस कर रहे हैं। इस पॉइंट का नाम हम लोग रख देते हैं ओ। क्या रखेंगे, ओ रखेंगे। चलो भाई यहाँ पर लिख देता हूँ। ओके, अब देखिए ए बी का समद्विभाजन किए हो, बी सी का समद्विभाजन किए हो, किसका समद्विभाजन नहीं किए हैं, ए सी का नहीं किए हैं। तो ए सी के सामने वाला शीर्ष कौन सा है, बी है। इस ओ को हमें किससे मिलाना है, बी से मिलाना है। किससे मिलाना है, बी से। तो ध्यानपूर्वक इसको खींचना है आपको। ओके, अब देखो अभी तक जितने भी अपन लोग रचना कर रहे थे वहाँ पर ये वाला जो लाइन है उसको मैंने डॉटेड लाइन से दर्शाया था, ठीक है। लेकिन ज़रूरी नहीं है, आप जो है कि एक परफेक्ट लाइन, एक पूर्ण लाइंस के द्वारा भी उसको दर्शा सकते हो। ओके, हो गया। अब अपन को क्या करना है, जो डिवाइडर है उसका नोक को ओ में रखना है। कहाँ पर रखना है, ओ में रखना है। और पेंसिल के नोक को बी में रखना है। कहाँ रखेंगे, बी में रखेंगे। ओके, ऐसे। अब इसके बाद आपको चेक करना है कि यार ये सी को भी टच कर रहा है ना, है ना, कि उसको क्रॉस कर रहा है या दूर जा रहा है ऐसा। तो यहाँ पर देखो सी को टच कर रहा है। फिर उसके बाद देखिए ए को टच कर रहा है कि नहीं, तो ए को भी टच कर रहा है। ओके, यहाँ पर यदि हम खींचते हैं तो ऐसा लग रहा है कि यार ए का ये किनारे को काट रहा है। यदि ऐसा लगता है तो क्या करना, यहाँ पर एक तो क्रॉस पॉइंट को परफेक्ट चुनना और इसको थोड़ा सा अधिक कर लेते हैं ऐसे, और इसको सिर्फ टच करे, काटे मत, इस टाइप से। तो अपन इसको फैला लिए थोड़ा सा और थोड़ा सा ऐसा कर लिए और फिर ये मिला देते हैं।
और देखो क्या है ना, यहाँ पर चित्र में दिखाने में थोड़ा सा हाथ सामने आ जाता है। फिर उसके बाद ये किनारे हुआ, ओके, ये हुआ, ठीक। फिर उसके बाद ऐसे, तो ये अपन मिला लेंगे, बन जाएगा हमारा जो वृत्त है परिवृत्त। ये जो बाहर में वृत्त बना है, ध्यान से देखिए, ये सभी शीर्ष को सिर्फ स्पर्श कर रहा है, ओके, इसलिए इसको परिवृत्त कहते हैं। तो परिवृत्त हमारा बन गया। अब अपन को क्या करना है, यहाँ पर रचना के पद लिखना है, ठीक है। तो चलो भाई, यहाँ पर हम रचना के पद को फिर से एक बार लिख ही लेते हैं। रचना के पद ध्यान से समझना कैसे लिखना है। सबसे पहले आपने क्या किया, सबसे पहले आपने एक त्रिभुज बनाया, ठीक है। तो सर्वप्रथम त्रिभुज, अब जो भी नाम दिया रहेगा त्रिभुज का, जैसे यहाँ पर ए बी सी है, हो सकता है किसी त्रिभुज में पी क्यू आर दे दे या किसी त्रिभुज में एम एल ओ दे दे, है ना। तो जो भी आपको नाम दिया रहेगा त्रिभुज का उसको लिखना। सर्वप्रथम त्रिभुज ए बी सी की रचना की। अब यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी में कौन सा भुजा कितना है, कौन सा कोण कितना है, ये सब डिटेल बताने की आवश्यकता आपको नहीं है, ओके। सेकंड चीज, ए बी व बी सी भुजा की समद्विभाजक रेखा खींचा, समद्विभाजक रेखा खींचा। सेकंड स्टेप अपन यही करते हैं, जिससे ओ प्राप्त हुआ। ओ क्या है, ध्यान से देखो, ओ जो है कि जो वृत्त बनने वाला है उस वृत्त का केंद्रक है, ओके। ओ क्या है, जो वृत्त बनने वाला है उसका केंद्रक है, है ना। तीसरा पॉइंट लिखते हैं, ओ को केंद्र मानकर, ओ को केंद्र मानकर तथा ओ बी दूरी का त्रिज्या लेकर, त्रिज्या लेकर एक वृत्त की रचना की, वृत्त की रचना की। चौथा, प्राप्त वृत्त ही, प्राप्त वृत्त ही अभिष्ट परिगत वृत्त है, परिगत वृत्त है। तो इस तरीके से अपन को रचना के पर लिखना है। यहाँ पर जो ये लिखे हैं ओ को केंद्र मानकर, तो देखो यार आप अपना जो डिवाइडर है, ओके, उसका जो ये नोक है उसको जहाँ पर रखते हो उसको केंद्र मानना बोलते हैं, और इसको आप जितना फैलाते हो उसको त्रिज्या लेना बोलते हैं। जब हम वृत्त की रचना करते हैं यहाँ पर तो हम त्रिज्या कैसे लेते हैं, मैंने क्या बताया आपको, नोकीला हिस्सा को यहाँ पर केंद्र में रखो, फिर इसको कितना फैलाने बोला था, बी तक फैलाने बोला था, मतलब कि हम ओ बी त्रिज्या ले रहे हैं। यदि आप चाहो तो ओ और सी के बीच की दूरी को भी त्रिज्या ले सकते हो, सेम चीज़ है, ठीक है। ओ और ए के बीच की दूरी को भी ले सकते हो, वो भी सेम चीज़ है, तभी तो ये आपका स्पर्श करते हुए वृत्त बनेगा, है ना। लेकिन भैया हमने इसको इससे क्यों मिलाया, ये दूरी को लेने के लिए मिलाया है, इस कारण से इसका नाम को आपको लिखना है। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पर रचना के पद को लिखोगे, है ना। इस वीडियो में मैंने कोशिश किया कि तीन प्रकार के जो त्रिभुज हैं, है ना, तीनों प्रकार के क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रश्न मैंने लिया था वो आदर्श प्रश्न पत्र जो होते हैं, है ना, एक तो आपका गवर्नमेंट देता है प्रादर्श प्रश्न पत्र वो वाला, और जो बाकी के क्वेश्चन हैं, है ना, वो जो है कि परीक्षा बोर्ड में जो आदर्श क्वेश्चन पत्र दिया है उसमें से, और एक क्वेश्चन जो है कि पिछले साल जो आया था उसमें से लिया हूँ। तो इसमें तीनों प्रकार के क्वेश्चन आ गए हैं। यदि आप इन तीनों प्रकार के क्वेश्चन को सीख जाते हो तो आपसे परिगत वृत्त के प्रश्न बन जाएंगे। जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया था, परिगत वृत्त के ऑप्शन में आ जाता है अंतःवृत्त, और अंतःवृत्त भी इतना ही सिंपल है, कुछ ज़्यादा कठिन नहीं है, है ना। तो नेक्स्ट वीडियो में हम अंतःवृत्त के क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको कॉन्फिडेंस है कि मैं परिगत वृत्त अच्छे से बना लेता हूँ, और यदि आप जस्ट पेपर से पहले तैयारी कर रहे हो तो अंतःवृत्त को देखने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ परिवृत्त को तैयारी करके चले जाना। देखो यार, जो भी चीज़ें मैं यहाँ पर बता रहा हूँ वो आपके प्रोबेबिलिटी के हिसाब से बता रहा हूँ, क्योंकि cgboard जो आपको आदर्श प्रश्न पत्र देता है उसी के हिसाब से क्वेश्चन पेपर वो तय करता है, है ना। अब किस्मत ख़राब रहेगा तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि यार हर साल तो ये क्वेश्चन आता ही है, परिवृत्त की रचना कीजिए बोल के, है ना। तो कुछ चीज़ें हमको रिस्क भी लेना पड़ता है, चांस लेना पड़ता है। यदि आपके पास समय नहीं है तो आप करोगे भी तो क्या करोगे, ठीक है। तो देख लो आप लोग जैसा समझो, जैसा आपको सही लगे, है ना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक best of luck, thank you.